और चलिए एक बड़ी अपडेट आपको बता दें, बीजेपी केंद्रीय चुनाव समिति की आज बैठक होने जा रही है। शाम को साढ़े पांच बजे बीजेपी केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक होगी। आज सिर्फ मध्य प्रदेश को लेकर चर्चा की जाएगी और दूसरी सूची में करीब 60 नामों को फाइनल किया जाएगा। दूसरी सूची को लेकर ये नाम तय किए जाएंगे तो प्रधानमंत्री मोदी समेत पार्टी के वरिष्ठ नेता इस बैठक में शामिल होंगे। तो वहीं मध्य प्रदेश के उनतालीस प्रत्याशी बीजेपी पहले ही घोषित कर चुकी है। तो उनतालीस प्रत्याशियों की एक लिस्ट बीजेपी ने जारी कर दी है और दूसरी सूची जारी की जा सकती है। दूसरी सूची से पहले बंसल न्यूज पर संभावित नाम भी आ चुके हैं और कुछ ही देर में वो हम आपको नाम भी बताने जा रहे हैं। तो बंसल न्यूज थोड़ी देर बाद आपको बंसल न्यूज पर संभावित नामों की लिस्ट भी बताई जाएगी। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के अभी तक उनतालीस प्रत्याशी बीजेपी घोषित कर चुकी है और अब वो अपनी दूसरी लिस्ट भी जारी करेगी। तो आज एक बड़ी बैठक दिल्ली में बीजेपी केंद्रीय चुनाव समिति की होने जा रही है। शाम को साढ़े पांच बजे बीजेपी केंद्रीय चुनावी समिति की यह बैठक होगी, जिसमें आज सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश को लेकर चर्चा होगी। तो सबसे बड़ी बात आपको बता दें कि जिस तरह से लगातार ये चर्चा चल रही थी कि आखिर दूसरी लिस्ट बीजेपी कब जारी करेगी, तो ये लगभग अब तय माना जा रहा है कि जिस तरह से जो अब आज बैठक होने वाली है, खास करके साढ़े पांच बजे जो बैठक होने वाली है, वो बैठक बड़ी ही महत्वपूर्ण है। लेकिन बंसल न्यूज आपको कुछ संभावित लिस्ट अब बताने जा रही है। चलिए आपको ग्राफिक्स के जरिए हम समझाते हैं। बीजेपी के ये जो सिंगल नाम है, दूसरी लिस्ट के ये सिंगल नाम तय किए गए हैं और इन नामों को अब लगभग लगभग फाइनल सा माना जा रहा है। इसमें बीजापुर से राकेश शुक्ला और राम प्यारे कुलस्ते निवास से हैं, तो वहीं लखनादोन से विजय कुमार उइके का नाम अभी तक इस लिस्ट में फाइनल हुआ है और ये लगभग फाइनल नाम माने जा रहे हैं। कटंगी से बोध सिंह भगत, बड़नगर से मुकेश पंड्या, डबरा से मरती देवी, कटंगी से बोध सिंह भगत। तो बीजेपी की यह संभावित दूसरी लिस्ट है और इस लिस्ट में और भी नाम है। राधोगढ़ से हीरेंद्र सिंह बंटी, राजनगर से अरविंद पटेरिया का नाम सामने है, तो वहीं बैतूल से हेमंत खंडेलवाल का नाम फाइनल किया गया है। ये वो लिस्ट है जो सिर्फ और सिर्फ सिंगल नाम तय किए गए हैं। रीति पाठक सिहावल से हैं, दमोह से सिद्धार्थ मलैया हैं, तो वहीं छिंदवाड़ा से बंटी साहू का नाम इस लिस्ट में रखा गया है। दमोह से सिद्धार्थ मलैया, छिंदवाड़ा से बंटू साहू, शाजापुर से अरुण भीमावत, तो बीजापुर से राकेश शुक्ला, निवास से रामप्यारे कुलस्ते। ये वो पहली पहली लिस्ट नाम थी जिसमें सिर्फ सिंगल लोगों के नाम इसमें रखे गए हैं। इसके अलावा चलिए अब आपको वो और नाम बताते हैं जहां पर दो दो नामों को चयनित किया गया है। बुरहानपुर से अर्चना चिटनिस का नाम सामने आया और इसमें हर्षवर्धन सिंह का नाम भी है। तो वहीं नागदा से दिलीप सिंह शेखावत और गोपाल का नाम भी इसमें सामने आया। तो वहीं अमरवाड़ा से उत्तम ठाकुर, कामनी शाह का नाम सामने आया है। परासिया से ताराचंद बाबरिया, ज्योति डहेरिया, जबलपुर पश्चिम से अभिलाष पांडे और प्रभास साहू का नाम है। इसके अलावा और अगर हम बात करें जिस तरह से ये जो लिस्ट है उसमें संभावित में दो लोगों के नाम संभावित नाम है और दो लोगों के ये यहां पर नाम इसमें रखे गए हैं। ये माना जा रहा है कि इनमें से किसी का नाम फाइनल हो सकता है। जबलपुर क्या कर रहे हैं यार, तेंदुखेड़ा से राव उदय प्रताप सिंह, प्रताप सिंह और गाड़रबारा से गौतम पटेल, साधना स्थापक का नाम है। राजगढ़ से अमर सिंह यादव, प्रताप सिंह मंडलोई का नाम सामने आया है। खिलचीपुर से हजारीलाल दांगी, दिनेश पुरोहित, आगर से मधु गहलोत, गोपाल गहलोत और सैलाना की अगर बात करें तो नारायण मीणा और संगीता चेरल का नाम इसमें लगभग फाइनल ये माने जा रहे हैं। दो दो नामों की ये लिस्ट है। आलोट से रमेश मालवीय, जितेंद्र गहलोत, सेंधवा से विकास आर्या, डॉक्टर रहलत सेनानी और इसके अलावा राजपुर से अंतर सिंह पटेल और सुभाष पटेल का नाम ये सूची में, संभावित सूची में नाम बताया जा रहा है। करेरा से जसवंत जाटव, रमेश खटीक। श्योपुर की अगर बात करें तो महावीर सिंह सिसोदिया, ब्रजराज सिंह, दिमनी से गिर्राज दंडोतिया और शिव मंगल सिंह तोमर के नाम इसमें माने जा रहे हैं। तो और चलिए अब हम चलते हैं हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी के पास चलते हैं और उनसे जानते हैं कि आज जिस तरह से जो एक, एक बड़ी बैठक होने जा रही है दिल्ली में और उस बैठक में किस तरह के फैसले लिए जाने हैं और खास करके जो एक पैनल तैयार किए गए हैं जिसमें सिंगल नाम भी हैं, डबल नाम भी हैं। चलिए लेकिन हम आ, सब मनोज सैनी जी के पास चलेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे साथ हमारे न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी भी हमारे पास जुड़ साथ में जुड़ गए हैं। शरद जी, आज ये माना जा रहा है कि जो दूसरी लिस्ट है बीजेपी वो जारी करेगी और खास करके बंसल न्यूज पर भी कुछ ऐसे नाम सामने आए हैं जिसमें कुछ सिंगल नाम भी हैं, कुछ जगहों से दो नामों का भी चयन किया गया है और ये माना जा रहा है कि लगभग इन्हीं के बीच इन प्रत्याशियों की जो लिस्ट है वो निकलकर सामने आएगी।
बिल्कुल दिनेश, जो दिल्ली से खबर निकलकर सामने आ रही है वो ये कह रही है कि आज सिर्फ मध्य प्रदेश के बारे में चुनाव समिति की बैठक में विचार विमर्श होगा और निश्चित तौर पर इसका मतलब यह है कि मध्य प्रदेश की जिस दूसरी सूची की बात हम कर रहे हैं वो दूसरी सूची आ, सामने आने वाली है जल्दी ही। अब ये कब, ये कल हो सकता है, परसों हो सकता है या इस सप्ताह हो सकता है, ये वक्त बताएगा। लेकिन इतना तय है कि मध्य प्रदेश के बारे में ही आज दिल्ली में विचार विमर्श होगा। Chhattisgarh के बारे में आज विचार विमर्श नहीं होगा और राजस्थान के बारे में भी नहीं होगा। इसका कारण क्या है ये भी समझ लीजिए। इसका कारण यह है कि मध्य प्रदेश को लेकर बीजेपी केंद्रीय जो इकाई है BJP की, केंद्रीय नेतृत्व है BJP का, वो अधिक आशान्वित है Chhattisgarh की तुलना में। आ, ये मुझे कहने में संकोच नहीं है, क्योंकि Madhya Pradesh में ये माना जा रहा है कि जिस तरह से अमित शाह जी और प्रधानमंत्री के दौरे और जिस तरह से BJP को लेकर एक वातावरण बनाने की कोशिश हुई है, BJP उससे भी उत्साहित है, क्योंकि करीब करीब एक डेढ़ महीने पहले चर्चा ये थी कि कांग्रेस जिस तरह से एक एज लेकर आगे बढ़ती हुई दिख रही है, उसकी तुलना में BJP पिछड़ रही है। लेकिन अब ये जो स्थितियां बनी हैं, इससे केंद्रीय नेतृत्व, केंद्रीय इकाई उत्साहित है और इसी वजह से आपने देखा कि Madhya Pradesh के साथ साथ Chhattisgarh की सूची सामने आई और Chhattisgarh पर भी फोकस ऐसा नहीं है कि नहीं है। लड़ाई तो आप जीतने के इरादे से ही लड़ते हैं, क्योंकि राजस्थान में हर पांच साल बाद सरकार बदलती है, तो वहां ये फैक्टर BJP की उम्मीदों को आगे रखे हुए है। लेकिन Madhya Pradesh को लेकर भी BJP उत्साहित है, ये बताता है कि दूसरी सूची जो है वो सामने आ सकती है और मुझे लगता है इसके बाद Chhattisgarh पर विचार करके इस बार भी दोनों ही सूचियां दोनों राज्यों की एक साथ जारी हो सकती हैं। जी
आ, लेकिन शरद जी, जिस तरह से देखा जा रहा है कि कुछ जगहों पर सिंगल नाम है, वहां पर एक राहत भरी उन प्रत्याशियों को खबर हो सकती है, लेकिन अगर जिस जगहों पर दो दो नाम सामने आ रहे हैं, क्या बाद में स्थिति कुछ ऐसी नहीं बनेगी कि आपसी विवाद या आपसी कुछ ऐसी स्थिति, तनाव का माहौल बने? क्या इसे साधा जाएगा?
बिल्कुल दिनेश जी, इस तरह की कोई स्थिति बनने की संभावना या आशंका से कोई भी इनकार नहीं कर सकता है, क्योंकि अगर आप जल्दी नाम देते हैं तो निश्चित तौर पर अपने पत्ते पहले खोलते हैं। इसका कितना फायदा और कितना नुकसान होगा ये तो चुनावी नतीजे बताएंगे, लेकिन BJP कोशिश ये कर रही है कि इस बार वो एक माइंडसेट अपने प्रत्याशी को पहले दे कि वो चुनाव लड़ने की मनोदशा में, मनस्थिति में पहले चला जाए। निश्चित तौर पर इसके फायदे भी हैं और कुछ नुकसान भी हैं। जैसा आपने भी कहा कि फूट की आशंका होती है, जो प्रत्याशी अपने को दावेदार मान रहे हैं वो जब नाम डिक्लेयर हो जाता है सीट से संबंधित तो वो अपने को पीछे छूटा हुआ महसूस करते हैं। और BJP में क्या है कि व्यक्ति खुलकर विरोध नहीं करता है, वो पर्दे के पीछे विरोध करता है। तो BJP ये मानकर चलती है कि ऐसे जो तथाकथित भितरघाती हो भी सकते हैं उनको वो या तो मना लेगी या डैमेज कंट्रोल करके जितना नुकसान होने की आशंका है उतना नुकसान नहीं होने देगी। जी
चलिए, हमारे साथ मनोज जी भी हमारे साथ बने हुए हैं। मनोज जी, अगर जिस तरह से बात करें, आज लिस्ट फाइनल लगभग मानी जा रही है कि शाम तक या देर रात तक इसका ऐलान किया जा सकता है आधिकारिक तौर पर। हालांकि बंसल न्यूज एक अपनी एक संभावित लिस्ट भी दिखा रहा है, बहुत सारे ऐसे नाम हैं जो मेल खाएंगे। ये निश्चित तौर पर आमतौर पर देखा जाता है, जब हम कोई अपनी जानकारी दर्शकों तक पहुंचाते हैं तो उसमें सटीकता, सत्यता ज्यादातर दिखाई देती है।
क्या अब माहौल इसको लेकर लिस्ट के बाद यहां बनने वाला है? किस तरह का चुनाव प्रचार अब और बढ़ेगा? इस लिस्ट के बाद कितनी बीजेपी अपनी जो गति है प्रचार की वो और बढ़ाएगी?
देखिए दिनेश, लगभग ये तो तय हो गया। दो दिन पहले एक बैठक थी जेपी नड्डा जी के निवास पर, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है, जिसमें बीएल संतोष भी मौजूद थे और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, बीडी शर्मा, हितानंद शर्मा, तमाम लोग वहां पहुंचे हुए थे। तो जो सूची सामने रखी गई थी लगभग उस पर, उसको एक तरह से कहा जाए तो उस पर बहुत गहराई से चर्चा हुई और चर्चा के बाद अब जब चुनाव कमेटी कोई सूची को फाइनल करती है तो आज चुनाव कमेटी के सामने रखा जाना, लेकिन कुछ जगह दो दो नाम सामने आए जिन नामों का हम जिक्र कर रहे हैं। देखिए एक और मैं बात बता दूं, दर्शकों को भी बता दूं, आपको भी, कि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसा दल है जिस पर अंतिम समय तक कुछ भी बदलाव हो सकता है। ये बहुत क्लियर एक बता दूं मैं आपको, क्योंकि जब से नई टीम आई, खासकर मोदी जी या फिर अमित शाह जी की बात करें, तो उनके काम करने का तरीका कुछ अलग होता है। आप यदि प्रदेश की जो इकाई है उसकी तरफ से जो नाम दिए जा रहे हैं, लेकिन उनके सर्वे में कुछ और चीज़ें आ जाती, तो हो सकता है कि जब सूची हमारे सामने होगी तो उसमें कुछ नाम और अलग दिखाई दे सकते हैं। लेकिन लगभग ये माना जा रहा है, जो हमारे सूत्रों के हवाले से खबर है, जिन नामों का हम जिक्र कर रहे हैं ये नाम इसमें नजर आने वाले। जहां दो नाम दिखाई दे रहे हैं उनमें से कोई एक नाम होगा उस सूची में, और 60 के लगभग ये दूसरी सूची आने वाली। उनचालीस नामों को पहले किया, 103 कुल आकांक्षी विधानसभा है जिसमें से उनचालीस को पहले घोषित किया जा चुका, चौंसठ अभी बची है। लेकिन ऐसी संभावना है कि अट्ठावन से 60 लोगों की दूसरी सूची आने वाली है और इसमें जो नाम हम दिखा रहे हैं लगभग ये नाम संभावना ऐसी व्यक्त की जा सकती है कि इस सूची में होंगे। तो जो इंतजार करना है, तो अब बीजेपी ने तमाम तरह की बातों पर चर्चा की है, उसको समझा है। और आप देखिए पहली बार है कि जब उनचालीस नाम पहले से तय किए गए तो कई जगह से विरोध के स्वर भी नजर आए। तो आला कमान ने साफ कर दिया है कि विरोध होता रहे, लेकिन जो प्रत्याशी तय कर दिया गया उसको नहीं बदला जाएगा। ये बहुत क्लियर एक बड़ी खबर मैं आपको दे रहा हूं। ये बिल्कुल तय हो गया कि उनचालीस जो नाम तय हो गए हैं वही लड़ेंगे। और उसके पहले जिस तरह के एक रिजल्ट देखा जाता है कि क्या इसको लेकर ज्यादा विरोध के स्वर दिखाई दे रहे हैं, पार्टी को कितना डैमेज होगा, कितना नुकसान होगा, तो इन सब का आकलन पार्टी ने कर लिया। और अगली जो सूची जो भी आएगी, संभावना ये बहुत ज्यादा हम कह सकते हैं कि आज तो आज शाम या कल चौदह तारीख को ये सूची दिखाई दे सकती है। लेकिन बीच में जन आशीर्वाद यात्रा, प्रधानमंत्री का आना, महाकुंभ भी है, तो उसको लेकर हो सकता है कि थोड़ा सा इंतजार करना पड़े, लेकिन बहुत ज्यादा संभावना है कल यानी चौदह तारीख की ये सूची आने की, जिसमें जो नाम हम दिखा रहे हैं लगभग ये मानकर चलिएगा ये नाम उसमें दिखाई देने वाले हैं। जी
बिल्कुल मनोज जी, और जिस तरह से इंतजार हम लोग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द लिस्ट जारी हो, उससे ज्यादा इंतजार उन प्रत्याशियों को है जिनको उम्मीद है कि शायद उनका नाम इस लिस्ट में जरूर हो। आप हमारे साथ बने रहिए। एक और बड़ी अपडेट आपको बता दें, दूसरी पार्टी जो कांग्रेस है, कांग्रेस में अगर कांग्रेस को लेकर बात करें तो कांग्रेस की भी एक लिस्ट जारी हो सकती है। दरअसल कांग्रेस ने जो बाहर से कांग्रेस में लोग आए हैं उन्हें अपनी इस लिस्ट में मौका दे सकती है। बाहर से आए 12 नेताओं को कांग्रेस टिकट देने की तैयारी कर रही है, जिसमें 18 पूर्व मंत्रियों को भी कांग्रेस टिकट देगी। करीब तिरपन विधायकों को कांग्रेस रिपीट करने जा रही है। तो दिल्ली में कांग्रेस प्रत्याशियों को लेकर चर्चा हुई है और जल्द ही कांग्रेस अपनी पहली लिस्ट जारी कर सकती है। आपको बता दें कि बीजेपी अपनी एक लिस्ट जारी कर चुकी है, कांग्रेस ने अभी तक एक भी प्रत्याशी की लिस्ट जारी नहीं की है। तो टिकटों को लेकर तीन कैटेगरी में सीटें बांटी गई हैं। इसके अलावा जो हारी हुई 50 सीटें हैं उसके लिए कांग्रेस ने अपना एक अलग फॉर्मूला तैयार कर लिया है। और बंसल न्यूज पर कांग्रेस की भी एक संभावित प्रत्याशियों की लिस्ट है जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। तो कौन से वो नाम हैं, चलिए वो नाम भी हम आपको दिखा दिखाने वाले हैं। चलिए, कांग्रेस की ये संभावित लिस्ट है, इसमें आप देख सकते हैं कटनी से ध्रुव प्रताप सिंह का नाम, दतिया से राधेलाल बघेल, मुंगावली से यादवेंद्र सिंह, ये यादवेंद्र सिंह वही है जो बीजेपी से कांग्रेस में आए हैं। तो वहीं कोलारस में बैजनाथ सिंह यादव, ये भी बीजेपी से कांग्रेस में आए हैं। शिवपुरी से वीरेंद्र रघुवंशी जो कोलारस के वर्तमान विधायक हैं। जावत से समंदर पटेल का नाम सामने आया है जिन्होंने हाल ही में कांग्रेस का दामन थामा है। तो खुरई से गुड्डू राजा बुंदेला, निवाड़ी से रोशनी यादव और बालाघाट से अनुभा मुंजारे। तो ये वो नाम हैं जो कांग्रेस में बीजेपी से आए हैं और इन्हें मौका अब कांग्रेस शायद देने वाली है। सुर्खी से नीरज शर्मा, बदनावर से भंवर सिंह शेखावत और खातेगांव से दीपक जोशी का नाम ये सामने आ रहे हैं और माना जा रहा है कि ये संभावित लिस्ट है और इन लोगों को मौका मिलेगा। तो वहीं तो ये लाहार से ये जो मंत्रियों की अब लिस्ट आपको दिखा रहे हैं, लाहार से डॉक्टर गोविंद सिंह और राजनगर से बाला बच्चन, डिंडोरी से ओमकार सिंह मरकाम जो पूर्व मंत्री रहे हैं, उनको भी मौका इस बार मिलने वाला है। तो ये ये नाम है। इसके अलावा और भी तमाम ऐसे नाम हैं, उनकी लिस्ट भी हम आपको लगातार बताएंगे। गंधवानी से उमेश सिंगार, सोनकच्छ से सज्जन सिंह वर्मा, तो वहीं महेश्वर से विजय लक्ष्मी साधु का नाम भी इस संभावित लिस्ट में रखा गया है। बाकी और लिस्ट भी है, तमाम जो नाम है उन नाम भी आपको ग्राफिक्स के जरिए हम लगातार अपडेट कराते रहेंगे। लेकिन जिस तरह से जो लगातार अब उम्मीद लगाई जा रही है कि बीजेपी अपनी लिस्ट एक जारी कर चुकी है, कांग्रेस ने एक भी नहीं की है, तो कांग्रेस की पहली लिस्ट कितनी चौंकाने वाली होगी ये देखना भी बड़ा दिलचस्प होगा। चलिए हमारे सहयोगी सूरज शर्मा के पास हम चलते हैं और सूरज से जानते हैं कि आखिर किस तरह की तैयारियां कांग्रेस ने की हैं और कांग्रेस में किस तरह का माहौल है। सूरज, आज ये माना जा रहा है कि कांग्रेस की जिस तरह से जो स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक, दो दिन की बैठक, कल भी बैठक हुई, आज भी बैठक हुई, क्या कुछ इस बैठक के बाद सार निकलने वाला है और कांग्रेस के क्या कुछ उम्मीदें हैं, प्रत्याशियों को क्या कुछ उम्मीदें हैं, किस तरह से उनका नाम सामने आएगा?
देखिए, बिल्कुल 2023 को लेकर कांग्रेस इस बार अलग पैटर्न में काम कर रही है और हमने देखा पिछले तीन से चार दिन भोपाल में मैराथन बैठकें हुई। तमाम जो डीसीसी पदाधिकारी हैं, विधानसभा प्रभारी, उनसे फीडबैक लिया गया, सर्वे के आधार पर नाम नाम क्रॉस चेक किया। उसके बाद दिल्ली में लगातार कल भी बैठक हुई, देर रात साढ़े चार घंटे बैठक चली, आज भी करीब दो से तीन घंटे बैठक हुई। तो लगभग ये माना जा रहा है कि तमाम मंथन के बाद ये निष्कर्ष निकल के आया कि करीब एक 30 सीटों पर ऐसी है जिस पर लगभग नाम तय माने जाते हैं, यानी संभावित नाम जो तय कर दिए गए हैं। उसमें चार अलग कैटेगरी बनाई गई। इसमें खासतौर से जो पूर्व मंत्री रहे उनमें से 18 जो पूर्व मंत्री हैं वो लगभग रिपीट हो सकते हैं। इसमें खासतौर से विजयलक्ष्मी शाहदेव की बात करें, सज्जन सिंह वर्मा, तरुण भनोट, ओमकार सिंह मरकाम, गोविंद सिंह, डॉक्टर गोविंद सिंह है, तमाम जो 18 मंत्री हैं वो लगभग इसमें तय माने जा रहे हैं कि जिन्हें दोबारा कांग्रेस रिपीट करेगी। इसके साथ ही 50 से ज़्यादा ऐसे विधायक हैं, खासतौर से छियानवे विधायक हैं, जिसमें 50 विधायक ऐसे हैं जिनकी स्थिति अच्छी है, सर्वे में नाम अच्छा आया, उनकी उपस्थिति अच्छी है क्षेत्र में, तो वो 50 विधायक भी रिपीट किया जा सकते हैं। इसके अलावा तीसरी कैटेगरी वो है जिसमें खासतौर से लगातार लंबे समय से कांग्रेस हारती आ रही है, यानी वो छियासठ सीटें जिसको लेकर लगातार कांग्रेस ने काम किया है। दिग्विजय सिंह अलग अलग क्षेत्र में दौरा करते रहे, कमलनाथ भी उन छियासठ सीटों पर गए, तो उनमें भी लगभग 50 सीटें ऐसी हैं जिनमें लगभग नाम तय माने जा रहे हैं, यानी कि 50 सीटों पर उन पर भी कांग्रेस नाम घोषित कर सकती है। इसके अलावा 12 से 13 विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर हमने हाल ही में देखा भारतीय जनता पार्टी हो या अन्य दलों से जो नेता आए हैं उनको नाम, उनके नाम को लेकर भी चर्चा चल रही है कि उन्हें भी टिकट दिया सकता है। तो लगभग 130 सीटें, 130 विधानसभा क्षेत्रों के जो नाम है वो लगभग तय माने जा रहे हैं। हालांकि टिकट को लेकर यह भी चल रहा है कि जिस तरीके से 15 तारीख से 17 तारीख से खासतौर से जन आक्रोश यात्रा निकलने वाली है, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस ये भी चाहती है कि उसके पहले टिकट घोषित ना किया जाए ताकि किसी प्रकार की कोई नाराजगी ना हो, क्योंकि 16 तारीख को प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ एक बड़ी प्रेस।
बिल्कुल, और जिस तरह से अब जिस तरह से खासकर प्रत्याशी जो उम्मीद लगाए बैठे हुए हैं उनका भी सोचना किस तरह का रहेगा, क्योंकि कांग्रेस हमेशा से ये कहती रही है कि जो मूल कांग्रेसी है उनको मौका मिलेगा, लेकिन जिस तरह से जो एक कैटेगरियां तैयार की गई हैं और खास करके संभावित लिस्टों लिस्ट जो हमारे पास आई जिसमें तमाम ऐसे प्रत्याशियों के नाम सामने आए हैं जो दूसरी पार्टी से कांग्रेस में आए हैं। चलिए स्टूडियो चलते हैं सीधा, हमारे साथ न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी और हमारे साथ मनोज सैनी जी लगातार बने हुए हैं। सर सर कांग्रेस आमतौर पर यह कहती रही, जिस तरह से एक मौका देख, देखने को मिला जब 2018 के बाद 2020 में ज्योतिरादित्य सिंधिया और तमाम ऐसे कांग्रेस के दिग्गज विधायक रहे जो जाकर BJP में शामिल हुए। उसके बाद कांग्रेस का यह बयान हमेशा आता रहा कि दल बदलुओं को मौका नहीं मिलेगा, यानी कि जो दूसरे दल से भी हमारे पास आएंगे उनको हम बाद में देखेंगे, पहले हमारे मुख्य कार्यकर्ताओं पर हम फोकस करेंगे। लेकिन जिस तरह से जो संभावित नाम सामने आ रहे हैं उसमें देखने को मिल रहा है कि जितने भी BJP से बड़े नेता आए हैं उन सबको पहली लिस्ट में पहली पंक्ति में रखा जा रहा है।
देखिए, आपने बड़ा दिलचस्प सवाल किया दिनेश, और आ, मैंने अभी आ, मीडिया में एक विश्लेषण में एक बड़ा दिलचस्प शब्द सुना। हाँ, ये शब्द दिया जिन्होंने भी दिया उनकी मैं उनकी दाद दूंगा। उन्होंने शब्द दिया विलय नीति BJP की। विलय नीति शब्द मुझे बहुत पसंद आया, मर्जर जिसको अंग्रेजी में कहते हैं। और BJP की इस विलय नीति से, यानी विलय नीति यानी कांग्रेस से आने वाले जो भी नेता हैं जो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, या जिस राज्य में सरकार BJP बनाने जा रही है उस राज्य में उनकी हैसियत बहुत महत्वपूर्ण है, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे वो कर्नाटक हो, चाहे वो महाराष्ट्र हो, चाहे वो और दूसरे राज्य हों, तो BJP की इस विलय नीति से उसको फायदा तो ये हुआ कि उसकी सरकार Madhya Pradesh में बन गई, जहां उसको अपनी ताकत बढ़ानी थी वहां उसने अपनी ताकत बढ़ा ली। लेकिन BJP की इस विलय नीति का नुकसान ये हुआ कि BJP का जो खाटी कार्यकर्ता है वो दुखी और नाराज होता चला गया। अब इस चुनाव के गणित को अगर आप समझेंगे तो इस चुनाव का गणित बहुत साफ है। BJP की कोशिश है कि वो डैमेज कंट्रोल को रोके और कांग्रेस की कोशिश ये है कि BJP के तथाकथित असंतोष का फायदा उठाकर, जैसे आप देख रहे हैं हमने दिखाए करीब करीब एक दर्जन नेता जो हैं वो संभावित प्रत्याशी कांग्रेस के माने जा रहे हैं, जिसमें पूर्व मंत्री दीपक जोशी जो कि पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष BJP के कैलाश जोशी के पुत्र हैं, और अभी तो भंवर सिंह शेखावत जैसे दिग्गज नेता जो BJP की रीति नीति के पर्याय रहे हैं, ऐसे लोग भी कांग्रेस में शामिल हुए हैं। तो कांग्रेस की कोशिश है कि वो इसका अधिक से अधिक फायदा उठाए, यानी BJP में ये जो विलय नीति की वजह से कलह जैसी परिस्थिति कांग्रेस मान रही है, कांग्रेस की सोच है कि इसका अधिकतम लाभ उसको मिलेगा और BJP की कोशिश है कि वो इस डैमेज कंट्रोल को अच्छे ढंग से मैनेज करे और आगे अपनी विलय नीति पर पुनर्विचार भी करे।
बिल्कुल, और बड़ी महत्वपूर्ण बात ये आपने कही है कि जिस तरह से जो स्थितियाँ अब बनने वाली हैं और खास करके जब लिस्ट जारी होगी उसके बाद जो स्थितियाँ बनेंगी उसके बाद क्या माहौल होता है वो देखना भी बड़ा दिलचस्प होगा। चलिए मैं मनोज सैनी जी आपसे भी एक सवाल पूछना चाह रहा हूं कि जिस तरह से जो स्थितियां देखने को मिली, अब ये कहा जा रहा है कि डैमेज कंट्रोल, एक तरफ BJP को लग रहा है, कांग्रेस को लग रहा है कि BJP से जिस तरह से नेता जा रहे हैं, BJP की कांग्रेस की स्थिति खराब हो रही है, कांग्रेस को BJP की लग रही है, लेकिन वाकई क्या जिस तरह से कांग्रेस ने जो आयातित नेताओं का भंडारण किया है उसके बाद कहीं आते आते चुनाव आते आते कांग्रेस अपनी खुद की स्थिति तो नहीं खराब कर लेगी?
आपने भी कमाल शब्द का प्रयोग किया दिनेश जी, बहुत बढ़िया।
जी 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 भंडारण, जी जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। और कई बार ये पार्टी के भीतर से बातें आती रही है। अभी भी आज ही मैं कांग्रेस के भीतर था तो ये चर्चाएं चल रही थी कि यदि ऐसा होगा तो फिर हमारा क्या होगा। और ये दोनों दलों में चलता है, जैसे शरद जी भी कह रहे थे बरसों बरस जो कार्यकर्ता होता है, जिसे कहते हैं दरी उठाने वाला कार्यकर्ता, यदि वो कार्यकर्ता को नजरअंदाज कर कर आप किसी दूसरे व्यक्ति को टिकट दे दें। लेकिन एक चीज समझना पड़ेगा दिनेश कि दोनों ही पार्टियों ने यह तय किया है कि सारे जो भी पहले से जो बातें कही जाती रही उनको दरकिनार कर दीजिए। एक ही मुद्दा है, वो है चुनाव जीतना, यानी विनर कौन होगा, कैंडिडेट, जीतने वाला प्रत्याशी। और इसीलिए जिन 12 नामों का जिक्र आप कांग्रेस में कर रहे हैं, ये वही प्रत्याशी है जिससे कांग्रेस को कहीं उम्मीद जागती है कि ये यदि आएंगे तो हम वो सीट जो भारतीय जनता पार्टी के पास है वो अपने कब्जे में ले लेंगे। इसी तरह भारतीय जनता पार्टी ने भी, देखिए BJP में कहा जाता रहा परिवारवाद नहीं चलेगा, BJP में यह कहा जाता रहा कि उम्र का जो क्राइटेरिया है वो तय कर दिया जाएगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, दर्शकों को बता रहा हूं, कि तमाम तरह के क्राइटेरिया दरकिनार कर दिए गए। बड़ी खबर आपको बता रहा हूं, और कुछ चौंकाने वाले नाम जो सूची हम दे रहे हैं वो तो ठीक है क्योंकि ये 60 लोगों की सूची है, इसके अलावा 4-5 ऐसे नाम भी आपको दिखाई दे सकते जिनकी चर्चा शरद जी हम अलग-अलग कार्यक्रमों के जरिए करते रहे। यानी नए युवाओं को मौका दिया जा सकता है और सीनियर लीडर हो सकता है खुद अपने आप से पीछे हट जाए, जैसे कि कैलाश विजयवर्गीय ने आकाश विजयवर्गीय को मौका दिया पिछली बार हमने देखा, और वो अभी विधायक है इंदौर से। इसी तरह और भी वरिष्ठ नेता भारतीय जनता पार्टी के जो है वो मंत्री हैं या किसी पद पर है, हो सकता है कि
बिल्कुल, और साफ तौर पर कांग्रेस ये कह भी चुकी है कि जो हारी हुई सीटें रही हैं उस समय जब 2018 के चुनाव में जहां जहां पर कांग्रेस को नुकसान हुआ है वहां पर या तो वो महिलाओं को मौका देंगी या हो सकता है कि युवाओं को उस जगह पर लाकर खड़ा किया जा सके, जिससे कि एक नया माहौल भी बने और कांग्रेस ये संदेश भी दे, दे सके कि हम महिला शक्ति के पक्षधर भी हैं, युवा शक्ति के पक्षधर भी हैं। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस महत्वपूर्ण चर्चा के लिए। तो अब संभावित लिस्टें बंसल न्यूज ने जारी कर दी हैं, लेकिन ये माना जा रहा है कि आज आधी रात तक या कल तक बीजेपी अपनी पहली लिस्ट, दूसरी लिस्ट जारी करेगी और कांग्रेस भी अपनी जल्द से जल्द पहली लिस्ट जारी करने वाली है। लेकिन लिस्ट जारी होने के बाद क्या स्थितियां बनेंगी इन दोनों पार्टियों का, वो देखना भी बड़ा दिलचस्प होगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। लगातार अपडेट के लिए आप देखते रहिए बंसल न्यूज।